नमस्कार दोस्तों, स्वागत है crypto TENET चैनल में। दोस्तों अभी इस समय आप देख सकते हैं मैं cz binance के ट्विटर हैंडल पे हूँ और ये जो cz binance cz चाचा जो है चौधरी बहुत ज़्यादा बने फिर रहे हैं, ये मुझे लग रहा है ये पूरे Crypto Market को बर्बाद कर देंगे, क्योंकि इनका एक एक ट्वीट बिल्कुल जो है कि cryptocurrency मार्केट में पंप एंड डंप की स्थिति ला देती है। जैसे अभी अगर आप नीचे देखें, यहाँ पे cz ने एक ट्वीट किया है पाँच घंटा पहले कि blockchain are public permanent record, it's the most auditable ledger. इन्होंने क्यों किया है? क्योंकि देखिए दोस्तों, इन्होंने इसलिए इसे किया है क्योंकि जिससे ये अपना ऑडिट करा रहे थे, Proof of reserve, reserve का जो सारा गंदा खेल खेला इन्होंने। जब भाई मैं कह रहा हूँ जब Proof of reserve सब कुछ जो है कि इसी पे दिख जाएगा, ब्लॉकचेन पे, पब्लिक भी ऑडिटेबल है, तो ये सब नौटंकी करने की क्या ज़रूरत है कि आप सभी को Proof of reserve दिखाना चाहिए, Proof of reserve का वो होना चाहिए। अब थर्ड पार्टी जो थी जिससे ये ऑडिट करा रहे थे मज़ारे, वो क्या हुआ, अपना सारा बोरिया बिस्तर बंद करके भाग गए, उसकी साइट वाइट सब बंद हो गई और उन्होंने सब जो है कि कह दिया कि जो है कि हम जो है कि कोई ऑडिट नहीं करना चाहते हैं। तो ये तो जब इनको यही करना था, इसको पता था cz को कि ये सारा जो है Proof of reserve की कोई ज़रूरत नहीं, ये सब पब्लिक है, ब्लॉकचेन पे सब अवेलेबल है, कोई भी इसे देख सकता है, तो फट फैलाने की ज़रूरत क्या थी। जब ftx का कोलैप्स हुआ, ftx और इन सब एक्सचेंज में आपस की लड़ाई, लोगों के crypto इन्वेस्टर का पैसा खाते जा रहे हैं, ये नहीं देख रहे हैं कि इनको कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला है, ये तो दो लोगों का पैसा अपने पास रखे हैं। अगर ये जो है कि दिवालिया होते हैं, cryptocurrency डूब जाता है इनका, तो इनका कुछ नहीं जाएगा भाई। जब बर्बाद तो crypto इन्वेस्टर होंगे हमारे जो cryptocurrency में। इसको ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये छोटी छोटी सी चीज़ों को ट्वीट करता रहता है। भाई ये ट्वीट करना बंद कर दे cz, अदरवाइज़ ये जो है कि सबको डुबा देगा। क्योंकि अब आप समझ सकते हैं कि वर्ल्ड की सबसे बड़ी जो है कि ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म है ये एक्सचेंज है cz binance की binance. तो ये स-, ये सारी ट्वीट करता रहता है। अब भाई जब Proof of reserve का मतलब ही नहीं है कुछ, इसका मतलब ही कुछ नहीं है। हम जो है कि फालतू अपने, अ, जो यहाँ के इंडियन एक्सचेंज थे, हम उन, उनसे चिल्ला रहे थे कि Proof of reserve दिखाओ, Proof of reserve दिखाओ। सही मायने में तो मुझे लगता है कि Proof of reserve आपको नॉनसेंस के वेबसाइट पे मिल जाएगा, डेफिलामा पर भी आपको बहुत सारी चीज़ें मिल जाती है, अलग-अलग वेबसाइट है जहाँ से आप इजीली आप जो है कि ट्रैक कर सकते हैं कि इनके पास Proof of reserve कितना है, इनके पास रिज़र्व कितना है, कितना जा रहा है, कितना आ रहा है। लेकिन सही मा-, मामले में अगर ऑडिट करानी है तो प्रूफ ऑफ लायबिलिटी का कराना चाहिए इस cz binance को। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये Proof of reserve का सारा खेल फिर से स्टार्ट हो गया। ये फंड फैलाना, ये नया फंड है ये cz की तरफ से।
तो ये इन सबसे से बच के रहना है दोस्तों। अगर आपका समझ लीजिए, अगर आपका binance पे कुछ फ़ंड पड़ा है, कुछ ज़्यादा ज़्यादा अगर फ़ंड है तो प्लीज़ उसे किसी अपने ट्रस्ट वॉलेट में, मेटामास्क में या किसी जो है कि हार्ड वॉलेट, कोल्ड वॉलेट, इन सब में ट्रांसफ़र कर लीजिए, क्योंकि इस समय कुछ भी नहीं कहा जा सकता। क्योंकि cz binance ने जिस हिसाब से पूरे जो है cryptocurrency मार्केट में ftx को लेकर के फंड फैलाया और वो कोलैप्स हुआ, उसके बाद से बहुत सारे लोग इसके पीछे पड़ गए। बहुत सारे तो वहाँ के लीडर्स हैं यूएस के, जब क्योंकि ftx जो सीईओ था वो जब इलेक्शन स्टार्ट हो रहा था उसमें वो फंड भी कर रहा था, तो कहीं ना कहीं उसके बहुत सारे ऐसे लीडर्स भी होंगे जो ऊपर के होंगे, आगे चल के cz binance के पीछे पड़ेंगे। धीरे धीरे इनका भी बहुत कुछ निकलने वाला है। ये बात मान लीजिए दोस्तों कि आने वाले टाइम में कुछ महीने कुछ साल बहुत ही गंदा जा सकता है cryptocurrency मार्केट के लिए, जिस हिसाब से cz binance कुछ न कुछ ट्वीट करता रहता है। इसको एक काम करना चाहिए, ट्वीट करना ही नहीं चाहिए। जो कोई अगर कुछ हो रहा है तो उसके खिलाफ ट्वीट कर ही क्यों रहे हो, मुझे तो यही नहीं समझ में आ रहा। अब मज़ारे बंद हो गया तो ये कह रहे हैं जो है कि सब कुछ ऑडिटेबल है। भाई तो जो है कि ट्वीट ही ना करते, क्या कुछ और बात करते, किसी और से बोलते कि हम ऑडिट करा लेंगे। अब एक नया फंड फैला दिए तो अब सारे जो है कि एक्सचेंज तो यही सोचेंगे ना कि हमने तो अभी तक जो है कि ये तैयारी कर ली कि थर्ड पार्टी से कराना, ये कराना, वो कराना, अभी आपने फिर से जो है कि एक नया फंड फैला दिया कि सब कुछ ब्लॉकचेन पे पब्लिक है और कोई भी ऑडिट कर सकता है। तो कहीं ना कहीं दोस्तों आपको इन सब चीज़ों से सावधान रहना पड़ेगा, हमेशा जो है कि अप टू डेट रहता रहना पड़ेगा कि इस समय क्या हो रहा है। फ़ंड को अपने सेफ रखिए, कुछ भी हो सकता है सेंट्रलाइज एक्सचेंज से निकालिए और डिसेंट्रलाइज एक्सचेंज पे रखिए अगर जहाँ भी रख सकते हैं आप। आई होप दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया होगा। आपको ये जो है कि जो भी इंफॉर्मेशन है वो ट्विटर पे आपको जो है कि मिल जाएगा। cz binance के ट्विटर को आप हैंडल को फॉलो कर लीजिए ट्विटर पे जा कर के, जो भी ये ट्वीट करता रहेगा वहाँ से कुछ ना कुछ आता रहेगा, उसको देख करके आप जो है कि अपना डिसीजन ले सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।